Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और class 11th की आज जो इंग्लिश की एग्जाम थी उसी के पेपर का हम सॉल्यूशन देखने वाले हैं। वीडियो के अंत तक बने रहना है और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लगातार आपके लिए इंग्लिश को ही, अ, डेली वीडियोस हम बनाते हैं, पढ़ाते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आपको सेक्शन ए है, 10 अंक का एक पैसेज दिया है और ये पैसेज इस विषय में है कि किस प्रकार से अगर आप रोज़ एक्सरसाइज करते हैं तो उससे केवल आपका शरीर ही ठीक नहीं होता बल्कि आपका दिमाग भी तंदुरुस्त होता है। बहुत सारे, अ, जो आपकी इफिशियंसी उसमें वृद्धि होती है। ठीक है, तो उसी विषय का पैसेज है। मैं सीधे इसके ऑब्जेक्टिव्स के आंसर बताऊंगा। देखिए सामने देख सकते हैं आप कि how does exercise improve your muscle strength, कि कैसे एक्सरसाइज जो अभ्यास होता है, अ, वो आपकी मसल स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करेगा। तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बाय बूस्टिंग एंड्योरेंस। ठीक है, फिर अगला है how does our focus sharpens, हमारा फोकस कैसे शार्प होता है ज़्यादा, तो दूसरा वाला ऑप्शन करेक्ट है, through working out an hour before an important task. ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं, what does endor endorphin improve, endorphin क्या इंप्रूव करता है, तो देखिए वो आपके ब्रेन के फंक्शन को इंप्रूव करेगा, वो डिस्ट्रैक्शन को ब्लॉकिंग करेगा, वो कंसंट्रेशन बढ़ाएगा, तो ये सभी चीज़ें इसमें आ जाएगी। तो हम जाएंगे ऑल ऑफ this पर। ठीक है, फिर अगला है how is memory improved, memory में कैसे वृद्धि होती है, तो देखिए इसके लिए तो एक ही है करेक्ट, बाय रेगुलर वर्कआउट। अगर आप रोजाना अभ्यास करते हैं तो आपकी मेमोरी निश्चित तौर पर इंप्रूव होने वाली है। फिर अगला है what does the word endurance in the passage mean, endurance का मतलब क्या है पैसेज में, तो देखिए एंड्योरेंस का मतलब होता है पावर। वैसे तो सी वाला भी थोड़ा करेक्ट लगता है, लेकिन ज़्यादा जो बेटर है आपसे बिल्कुल करेक्ट ही पूछा है, तो यहाँ पर पावर ही आएगा, बाकी ये दोनों ऑप्शन तो टोटली रॉन्ग है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, what is the main idea of the passage, इस पैसेज का मुख्य विचार क्या है, तो मुख्य विचार ये है कि भाई क्या महत्व है फिजिकल एक्सरसाइज का। ठीक है, बी वाला। आ, फिर आगे देखते हैं हम अगला प्रश्न हमारा, which of the following is true about the passage, कौन सी बात इस पैसेज के बारे में सत्य है। तो देखिए जरा, <clears throat> पहली बात है कि भाई exercise makes a person young, exercise से व्यक्ति क्या जवान होता है क्या, ये तो बात ठीक नहीं है, लेकिन एक्सरसाइज व्यक्ति को एक्टिव रखती है और उसकी मेमोरी बढ़ाती है, तो हम डी वाले ऑप्शन पर जाएंगे, डी वाला बिल्कुल करेक्ट है। फिर अगला है how can we get out work done, हम कार्य कैसे कर सकते हैं, तो भाई अगर हम एक्टिव और प्रोडक्टिव पर्सन है तो हमारा काम अच्छा होगा। फिर अगला है which of these is the correct synonym in of the word distraction, distraction का सही शब्द, सही सिनोनिम, सही समानार्थी बताना है। डिस्ट्रैक्शन का मतलब होता है भटक जाना, व्याकुल हो जाना, तो डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस इसका करेक्ट वर्ड है, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन एक नाउन शब्द है और ये भी नाउन है। ठीक है, ये डाइवर्जेंस होता तो हम इसको कर रहे, लेकिन ये डाइवर्जेंट एडजेक्टिव है ये।
अब आगे it is believed that you will be at your peak when you perform, ये सही, ये ऐसा विश्वास माना जाता है कि जब आप कार्य करते हैं तो आप अपने बेस्ट पर होते हैं। पीक का अर्थ आपसे मे-, अ, सिनोनिम, अ, वर्ड पूछा है तो इसका पीक का मतलब होता है हाईएस्ट पॉइंट, मैक्सिमम। ये बी वाला करेक्टर रहेगा इसमें, ठीक है। <clears throat> फिर आपको दूसरे प्रश्न में एक पैसेज दिया है जिसका नोट मेकिंग बनाना है, ठीक है। नोट मेकिंग तो आपने बना ही दिया होगा, जैसे मैंने कल आपको बताया था कि किस प्रकार से नोट मेकिंग हम बनाते हैं, ठीक है। सीधे हम आगे बढ़ते हैं सेक्शन बी की तरफ। देखिए नोटिस दिया है आपको ट्री प्लांटेशन, प्लांटेशन ड्राइव का, हमारे चैनल पर अपलोड है, इसको आपको कर लेना है। फिर आपको सेव ट्रीज का पोस्टर दिया, ये भी आपने कर दिया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं हम, आपको एक प्रश्न दिया है कि किस प्रकार से लाउड स्पीकर जो बजते हैं उसके विषय में आपको एक रिपो, एक लेटर लिखना है न्यूज़ एडिटर, एडिटर को। ये भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, सभी लेटर की प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला लेटर भी हमारे चैनल पर मौजूद है, इनफॉर्मल लेटर दिया है। देखिए आपको एग्जाम में ऐसे आता है, एक फॉर्मल आएगा एक इनफॉर्मल आएगा। यहाँ पर आपसे कहा है कि भाई आपको गर्मी की छुट्टी बितानी है, उसके लिए दोस्तों को इन्वाइट करना है। ये भी हमारे चैनल पर मौजूद है, हम आज ही इसको आप हमारे टेलीग्राम चैनल Educational Goal पर सेंड कर देंगे, ठीक है। आप वहाँ से इसको लिख लीजिएगा। फिर हमने कल आपको जैसे कि पेपर में बताया था कि आपको पेड़ का भी आ सकता है, गेम्स स्पोर्ट्स का भी आ सकता है, तो गेम्स स्पोर्ट्स का आपको आर्टिकल आ गया है और मैं ऑलरेडी इसको हमारे टेलीग्राम चैनल Educational Goal पर भेज चुका हूँ। फिर आपको ये रिपोर्ट दिए एनुअल स्पोर्ट्स डे, इसको हम तैयार करेंगे इस साल और जरूर डालेंगे, ठीक है। अब जरा हम रिक्त स्थान पर आ जाते हैं ग्रामर पर। They are watching a match, ये ए बिल्कुल करेक्ट है। He has not, ये नेगेटिव है तो नेगेटिव उसमें एनी आता है, एनी हमने लगाया है। They went to a restaurant yesterday, वो कल रेस्टोरेंट गए। Do you know what has happened, तुमको पता भी है क्या हुआ है, तो वाट आएगा इसमें। The weather was cold but there was no wind, no आएगा इसमें, ठीक है। The post office is across the street from the grocery store, कि जो राशन की दुकान के पार उ-, उस साइड पर क्या मौजूद है, पोस्ट ऑफिस मौजूद है, अक्रॉस आ जाएगा इसमें। फिर आगे देखते हैं हम do as directed, we did it, इसका नेगेटिव बनाना है, नेगेटिव सामने बना हुआ है, we did not do it, ठीक है। फिर अगला आपको रीअरेंज करना, देखिए मैंने क्रमांक डाल रखे हैं। सबसे पहले the Himalaya is the highest mountain of the world, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। फिर he is sleeping for 3 hours, इसको करेक्ट करना है तो ये बन जाएगा he has been, तो he has been इसमें लिखना पड़ेगा। तो आप सामने देख रहे हैं he has been sleeping for 3 hours. फिर अगला है he is poor he can not pay his fees, इसको आपको सो डेट से जोड़ना है तो he is so poor that he can not pay his fees, ठीक है। फिर they are playing football, इसका आपको वॉइस बदलना है तो football is being played by them, ठीक है। Raja cried for milk, Raja cries for milk, क्योंकि प्रेजेंट इंडिफिनिट में बदलना है तो वर्ब में एस एस लगता है, थर्ड पर्सन हो तो, ठीक है।
फिर आगे बढ़ जाते हैं सेक्शन डी की तरफ। आपको एक पैसेज दिया है जो आपका जो दूसरा जो चैप्टर है हॉर्नबिल का, जिसका नाम है we are not afraid to die, उसी से दिया है ये। तो देखिए ये पूछा है कि राइटर का बिजनेस क्या है, वो क्या काम करते हैं, वो एक बिजनेसमैन है। सी फायरिंग का मतलब क्या होता है, जो रेगुलर, अ, समुद्र से ही यात्रा करता है। उस जहाज का नाम क्या था उनके, तो वेव वाकर नाम था। ले-, लेजर टाइम का मतलब क्या होता है, फ्री टाइम, ठीक है। पांच अंक का दिया था लेकिन ऑप्शन इन्होंने चार दिए, पता नहीं क्यों इनसे ऐसा हो गया। देखिए फिर आपको the voice of the rain से पोएम का एक्सट्रैक्ट आया, इसी से संबंधित आपको ऑब्जेक्टिव से दिए हैं। देखिए पहला है the poem of the earth, poem of the earth कौन है, रेन है, ठीक है। What is the meaning of the impalpable, impalpable का मतलब होता है अस्पृश्य, जिसको छुआ ना गया हो, तो डी वाला something that can not be touched. Which poem these line have been taken, the voice of the rain आ जाएगा इसमें, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, ये आपको जो दिया है आपकी दूसरी बुक है स्नैपशॉट, उससे आपको दिया है the summer of the beautiful white horse, और हमने भी कल इसको बताया था कि ये आ सकता है। तो देखिए जरा इसमें वही ऑप्शन है कि कौन बैठा था घोड़े पर, तो कजन ऑफ द स्पीकर। कौन से लेसन से लिया गया है, the summer of the beautiful white horse. फिर कौन सी भाषा में, आ, जो मुराद बोला था, अर्मेनियन। ब्यूटीफुल की नाउन फॉर्म क्या होती है, तो ब्यूटी होती है, ठीक है। फिर आगे आपको क्वेश्चन आंसर दिए, इन क्वेश्चन आंसर्स को आपको आपकी अगली एग्जाम त्रिम अर्धवार्षिक और साथ में आपकी जो, अ, बोर्ड एग्जाम है उसके लिए तैयार करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हमने आपको जैसा कि बताया था कि आपको पोयम से जो है वो एक सेंट्रल आइडिया ही आएगा, और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सेंट्रल आइडिया आपको दे दिया है, photograph the voice of the rain, ठीक है। फिर ये सारी बातें, ये जो सारे प्रश्न आपको याद कर लेने हैं, और बहुत कुछ हमने जो कल बताया था उसमें से आ चुका है। और इसी तरह हमारे चैनल के साथ आपको बने रहना है। और अगर इंग्लिश से संबंधित कोई सा भी वीडियो अगर आपको चाहिए, रिपोर्ट का, आर्टिकल का, नोटिस का, एडवर्टीजमेंट का, पोस्टर का, तो आप हमें बता सकते हैं, क्योंकि हम रेगुलर जो तैयारी करवाते हैं वो इंग्लिश सब्जेक्ट की करवाते हैं। Thanks for watching this video.